सो ही गाइस, अगर आपके पास 5G स्मार्टफोन है और आप खरीदने का सोच रहे हो 5G स्मार्टफोन, तो गाइस ये वीडियो ज़रूर से देख लेना, क्योंकि आप जो 5G स्मार्टफोन खरीदने जा रहे हो या फिर आपके पास 5G स्मार्टफोन जो है उसमें 5G सपोर्ट करेगा या फिर नहीं करेगा, ये सबको बहुत ज़्यादा टेंशन दे रहा है। तो गाइस फाइनली गाइस अभी तक किसी ने भी नहीं बताया है कि India में कौन सी फ्रीक्वेंसी और कौन से बैंड के साथ India में 5G network लॉन्च होगा। अभी तक कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन गाइस आज इस वीडियो में मैं कंफर्म कर दूंगा कि कौन से बैंड के साथ India में 5g network लॉन्च होने वाला है और अगर आपके फ़ोन में ये बैंड अवेलेबल है तो आपको ज़रूर से 5G network मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा गाइस। चाहे अगर आपके फ़ोन में दो बैंड हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे अगर आपके फ़ोन में तेरह चौदह बैंड है, लेकिन गाइस सिर्फ दो बैंड ही काम आने वाले हैं, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने सिर्फ दो बैंड को ही अलाउ किया है यहाँ पे, और जो फ्रीक्वेंसी अलाउ किया है उससे ये समझ में आ रहा है कि सिर्फ दो बैंड में ही 5G network India में आने वाला है। तो पूरा वीडियो देखना गाइस, सारा कुछ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूंगा और आपके पास जो 5G फ़ोन है वो आपके लिए लकी है या फिर नहीं है, इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा।
मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है।
तो गाइस ये सब कुछ जानने से पहले गाइस आपको थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा 5G नेटवर्क्स के बारे में, जिसको आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे गाइस 5G नेटवर्क्स जो है दो टाइप से जो है प्रोवाइड करती है कंपनीज। जहाँ पे गाइस बाकी जगह 5G नेटवर्क्स आ गई है अदर कंट्री में, तो दो टाइप से 5G नेटवर्क्स प्रोवाइड की जा रही है। जहाँ पे गाइस एक है NSA और एक है SA। यहाँ पे गाइस NSA का फुल फॉर्म है नॉन स्टैंड अलोन आर्किटेक्चर और SA का फुल फॉर्म है स्टैंड अलोन आर्किटेक्चर। तो यहाँ पे गाइस NSA मतलब नॉन स्टैंड अलोन आर्किटेक्चर का मतलब यहाँ पे ये है गाइस 5G नेटवर्क के लिए अलग से टावर लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो भी 4G टावर यहाँ पे लगे हुए होंगे उसके थ्रू ही हम लोग को 5G जो है नेटवर्क वो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और यहाँ पे SA का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया स्टैंड अलोन आर्किटेक्चर। इसका मतलब ये गाइस कि यहाँ पे अलग से 5G नेटवर्क के लिए टावर लगाए जाएंगे, बड़े-बड़े या फिर छोटे-छोटे जैसे भी होंगे वो सेपरेट होंगे, अलग से लगाए जाएंगे और आपको उसके थ्रू डायरेक्टली आपके फ़ोन में 5G नेटवर्क प्रोवाइड किया जाएगा। तो यहाँ पे गाइस हम इंडियंस जो है वो जुगाड़ू टाइप के बंदे होते हैं और हम लोग definitely guys non stand alone का ही उपयोग करेंगे India में, और ये 100% श्योर है, क्योंकि स्टैंड अलोन के लिए गाइस बहुत सारे 5G टावर्स अलग से लगाने पड़ेंगे हर जगह, जो कि गाइस पॉसिबल नहीं है अभी के टाइम में। 4G टावर के थ्रू ही गाइस हम लोग को कुछ सॉफ्टवेयर अपडेट दे दिया जाएगा और उसके बाद गाइस 5G नेटवर्क उसी के थ्रू ही प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे गाइस NSA का ही यहाँ पे पूरा यूज होने वाला है India में 5G नेटवर्क्स के लिए। होप आप लोगों को NSA और SA समझ में आ गया होगा। जहाँ पे गाइस SA का मतलब है 5G नेटवर्क्स के लिए अलग से टावर लगाना और NSA का मतलब है कि 4G टावर में ही 5G नेटवर्क को दौड़ा देना। सिंपल भाषा में यही है गाइस।
और यहाँ पे गाइस India में एनएसए ही यूज़ होने वाला है। यहाँ पे गाइस आपको सारा कुछ क्लियर हो गया होगा। अब मैं बताता हूँ गाइस कि जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने कौन कौन सा फ्रीक्वेंसी जो है प्रोवाइड किया है, जहाँ पे गाइस 5g network जो है कंपनीज यहाँ पे प्रोवाइड कर सकती है इस फ्रीक्वेंसी के अंदर में ही। तो यहाँ पे गाइस अगर अदर कंट्रीज़ की बात करें तो यहाँ पे आप चार्ट देख सकते हो, जहाँ पे बहुत सारे कंट्रीज़ के चार्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, जहाँ पे इतने मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी जो है प्रोवाइड की गई है उनको 5g network provide कराने के लिए। वैसे ही गई India में 5g फ्रीक्वेंसी प्रोवाइड करी है और जहाँ पे गई फ्रीक्वेंसी जो है हम लोग का वो 3300 मेगाहर्ट्ज़ से 3600 मेगाहर्ट्ज़ के बीच में रहने वाला है। और इन दोनों मेगाहर्ट्ज़ में गाइस जो बैंड यूज हो रहा है वो है एन सेवेंटी सेवन और एन सेवेंटी एट, मतलब दो फ्रीक्वेंसी बैंड यहाँ पे यूज होने वाले हैं। जहाँ पे गाइस मेनली जो सबसे ज्यादा यूज होगा वो एन सेवेंटी सेवन ही होगा। एन सेवेंटी एट का भी थोड़ा सा यूज है, पर सबसे ज्यादा अगर यूज बात करें, यूज की बात करें तो एन सेवेंटी सेवन। और मोस्ट ऑफ द स्मार्टफोन में एन सेवेंटी सेवन जो बैंड है वो अवेलेबल है। अगर आपको चेकआउट करना है आपके फ़ोन में अवेलेबल है या फिर नहीं है, तो आप गाइस अपने फ़ोन, जिस भी कंपनी का आपके पास फ़ोन है उसके ऑफिशियल वेबसाइट में जाइए और उस फ़ोन के स्पेसिफिकेशन में जाके मोर में क्लिक कीजिएगा। वहाँ पे नेटवर्क्स में आपको सारा कुछ प्रोवाइड कर दिया गया है कि इसमें कौन-कौन से 5G band अवेलेबल हैं। अगर आपके फ़ोन में 13 हैं, 2 हैं, 1 है, 3 है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है गाइस। मेरे ख्याल से यहाँ पे एन सेवेंटी सेवन और N seventy eight band most of the smartphone में अवेलेबल हैं। अगर किसी के फ़ोन में नहीं है तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना, और अगर नहीं है तो टेंशन लेने की बात नहीं है गाइस। स्मार्टफोन्स कंपनी कुछ ना कुछ आपको प्रोवाइड करेगी। अगर आपका फ़ोन 5G है तो आपको जो है बैंड्स बाद में प्रोवाइड कर सकती है, ये भी पॉसिबल है सॉफ्टवेयर के थ्रू। टेंशन लेने वाली बात नहीं है गाइस, क्योंकि यहाँ पे एस ए का यूज़ नहीं किया जा रहा है कि अलग से कोई टावर खड़ा किया जाएगा 5G के लिए। एन एस ए यूज़ होने वाला है, मतलब 4G टावर में ही 5G दौड़ा दिया जाएगा और आपको 5g network provide किया जाएगा। स्पीड अच्छी खासी आपको देखने को मिलेगी। तो गाइस यहाँ पे मैंने आपको एकदम क्लियरली बता दिया है, बिल्कुल भी गाइस यहाँ पे मैंने टाइम वेस्ट या फिर टाइम पास नहीं किया है, आपको सारा कुछ बहुत क्लियरली बताया है। और होप आपको सारा कुछ यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि India में कौन से मेगाहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी जो है अलॉट हुई है और साथ में कौन से बैंड के साथ 5g network जो है वो India के हवाओं में दौड़ने वाला है। तो यहाँ पे गाइस सारा कुछ आपको क्लियर हो गया होगा। और यहीं पे गाइस बहुत सारे मैंने वीडियो बना के रखे हैं, 5g network आएगा तो क्या 4G बंद हो जाएगा, या फिर बहुत सारे बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर मैंने पिछले वीडियो में आपको दिए हैं और आप लोगों का रिस्पॉन्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा मुझे लगा, इसलिए गाइस मैं इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ आपको देता हूँ। इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस, और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट कर सकते हो, साथ में मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो, मैं सबका रिप्लाई देता हूँ। सो होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, and thanks for watching guys.